बिसमेल रह्मान रहीम, असलाम लेकूम विवर्स, उमीद करते हूं, आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, आज हम बना रहे हैं कीमा करेले, यहाँ पर मैंने करेले लिये हैं, इनका उपर से हमने छिलका रिमूफ कर देना है, छिलका उतार के और बीच में कट लगा के तो इसके ब बीचे भी निकाल दिये हैं, यह देखें सारे बीच मैंने अच्छे तरीके से निकाल दिये हैं, अब हम इसमें हल्दी और नमक लगाएंगे, यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून हल्दी लिये और हाफ टी स्पून ही नमक लिया है, हल्दी और नमक को मिक्स करके हमने करेलों क तो पर लगाना है और इसको हातों की मदद से अच्छे तरीके से मसल मसल के लगाएंगे करेलों के अंदर भी और बाहर भी इस तरह से क्या होगा के जो करेलों का कड़वा पाने ना वो खतम हो जाएगा फिर ये कड़े ले इतने कड़वे नहीं होंगे इसको लगा के रख देंगे हम तकरीबन 20 मेंड के लिए आचा यहां पे मैंने कड़ाई में वन फोर्थ कब जो है कुकिंग वाइल लिया है और उसमें दो टेबिल स्पून लहसन पौडर वन टी स्पून मैंने इस में लिया है कुटीवी लाल मिच हाफ टी स्पून हल्दी है वन टी स्पून गरम मसाला वन टेबिल स्पून सूका धनिया पाउडर है और वन टेबिल स्पून ही इसमें सौफ का पाउडर है सौफ मैंने घर में ही मोटी मोटी सी कूट ली इसको डाल के अच्छे तरीके से हमने भूनना है मसाले को अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और मसाले को भूनते जाएंगे तकरीबन हमने मसाले को 6-7 मिंट तक इसी तरह भूनना है इसको पानी डालेंगे और भूनेंगे ताके मसाले जले नहीं तो यह देखें यहां पर पानी डाल डालके मैं मसाले को भून रही हूं तकरीबन साथ मिंट के बाद यह देखें हमारा मसाला अच्छा सा रेड़ी हो गया था अब मैं इसके अंदर कीमा शामिल कर दूंगी तो यहां मैंने चिकन का कीमा लिया है आफ बीफ का मतन का कोई भी ले सकते हैं तो अब मैं इसको डाल के अच्छे तरीके से फ्राई करूंगी अच्छे तरीके से हमने इसको फ्राई करना है चिकन का कीमा जोए वो साथ जोड़ जाता तो स्पून की मदद से इसको हम साथ साथ तोड़ते भी रहेंगे अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे तो यहां पर देखें कीमा अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है बहुत अच्छे तरीके से खुशक खुशक सा अब हमने इसके अंदर पानी डालना है थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारा कीमा जो है गल जाए और इसको ढखके रख देंगे स्लो फ्लेम पे तकरीबन 10-15 मिंट के लिए तो ये चिकन का कीमा था देखे जल्दी से ये कोक हो गया है गल गया है बहुत अच्छा सा थोड़ा सा धरा धनिया डाला है मैंने और ये देखे खुशक सा हमारा कीमा रेजी हो गया है अब हमने इसको आफ कर देना है चुले की फ्लेम को और इसको ठंडा होने के लिए रग देंगे जब ये ठंडा होगा तो फिर हमने इसको fill करना है करेलों के अंदर आच्छा ये देखे करेलों ने पानी छोड़ दिया है कितना ज्यादा सा अब हम इसको wash कर लेंगे दो दफ़ा हमने wash करना है तो यहां पर हमारे करेले वाश हो गए थे, अब मैं इसको खुशक कर रही हूँ तो यह देखे, करेले जो हैं खुशक हो गए, अब हमने इसके अंदर फिलिंग करनी है अच्छा आप करेलों को मलमल के कपड़े के साथ भी खुशक कर सकते हैं और टीशू के साथ भी तो यहां पर देखे, करेलों को मैंने फिल कर लिया है, अब इसके ओपर धागा बांदूंगी मैं धागा बांदने से यह होता है कि फिलिंग बाएर नहीं निकलती है, अच्छे से कवर हो जाती है तो यहाँ पे यह देखे कीमा बज़ किया है इसको हमने बाद में फ्राई करना है और यह देखे हमारे करेले फिल हो गए है अब हमने इन करेलों को फ्राई करना है अब मैंने यहाँ पे कोकिंग वाइल लिया है तकरीबन दो टेबिल इस्पून या तीन टेबिल इस्पून के करीब कोकिंग वाइल था तो उसमें हमने यह करेले फ्राई कर लेने अच्छे से हमने इसको साइडे चेंज करके तो यह देखे हमारे करेले अच्छे से फ्राई हो गए है अब हम कीमा रेड़ी करते हैं कीमा रेड़ी करने के लिये यहाँ पे मैंने तकरीबन आदा कप कोकिंग वाइल लिया है दो मैंने दर्मियाने साइस के प्यास लिये थे और इनको बहुत बारीक सा मैंने चौप किया है बहुत बारीक इसको अब फ्राई कर लेंगे तो यहां पे देखे प्यास हमारी गुल्डन सी हो गए इसके अंदर मैंने हाफ टी स्पून नमक और half tea spoon लाल मिर्च का powder डाला है और इसको fry कर लेंगे अच्छे से हमने इसको fry कर लेना है प्याज और मसाले को नमक और मिर्च तो ये देखी अच्छे से fry हो गया है थोड़ा सा मैंने इसमें पानी एट किया है अब मैं इसके अंदर टिमाटर शामिल करूँगी तो मैंने यहाँ पे चार छोटे टिमाटर लिये थे इनको भी मैंने चौपर में डाल के इतना बारीक इनका मैंने पेस्ट बनाया है बहुत बारीक सा टिमाटरों को भी अच्छे तरीके से हम भून लेंगे बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको भूनना है साथ ही हम इसमें हरीमिश डाल देंगे कटिंग करके लंबाई से तो यह हमारा मसाला अच्छा सा भून गया है तकरीबन 10 मिंट लगे होंगे उसके बाद हमने इसके अंदर कीमा शामिल कर देना है जो हमारा कीमा बचा वाथा दा फिलिंग के बाद वो हमने कीमा इसमें शामिल कर देना है और इसको अच्छे से भून लेना है तो यहां पे हमारा कीमा भी रेडी हो गया है अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे उसके बाद हमने इसके अंदर fry किये वे करेले रख देने है इसको थोड़ा सा mix कर लेंगे करेलों को कीमे के अंदर थोड़ा सा mix करके फिर हमने इसको ढख के cook करना है slow flame पे हम इसको ढख के cook करेंगे यानिके दम पे रखेंगे तकरीबन 15 min के लिए तो यहाँ पे 15 minutes हो गए थे तो यह हमारे जबरदस से कीमा करेले रेड़ी हो गए अब हम इनको डिश आउट कर लेते हैं और चुले की फ्लेम आफ कर देते हैं तो यह देखे माशालला से बहुत ही जबरदस हमारे कीमा और करेले रेड़ी हुए हैं आप लोग भी इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत ही मज़िदार बने हैं और बिलकुल इनका करवा टेस्ट नहीं है बहुत ही टेस्टी बने हैं आप लोगों ने इसको जरूर ट्राइ करना है अगर आप लोगों को मेरी रेस्पी अच्छी लगती है अल्लाह आपीज